हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक नई वीडियो में। तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा Bir Billing के बारे में। Bir Billing एक छोटा सा लेकिन काफ़ी खूबसूरत सा हिल स्टेशन है हिमाचल प्रदेश में। तो अगर आप भी Bir Billing जाने का प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो के अंदर मैं पूरा सब कुछ आपको बताऊंगा कि आप Bir Billing कैसे पहुंच सकते हैं, किस मौसम में आपको जाना चाहिए, पैराग्लाइडिंग का क्या पूरा हिसाब किताब रहता है, वो सारी चीज़ें, साथ ही साथ कहाँ पर आप Bir Billing में रुक सकते हैं, कौन कौन सी जगहों पर घूम सकते हैं, कहाँ अच्छा खाना ट्राई कर सकते हैं, और जो ट्रांसपोर्टेशन है एक जगह से दूसरी जगह तक आना जाना वो आप कैसे ईजिली कर सकते हैं। तो वो सारी ही चीज़ें इस एक ही वीडियो के अंदर आपको जानने के लिए मिलेंगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप इस तरह की वीडियो देखने के शौकीन हैं जिसमें एक ही वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाए, तो इस तरह की वीडियोस भाई मैं अपने चैनल पर बनाता रहता हूँ। तो अगर आप इस तरह की वीडियोज़ और भी आगे फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं कि आप बीर कैसे पहुंच सकते हैं। तो अगर दिल्ली से बात करते हैं तो भाई दिल्ली से बीर पहुंचने के पास तीन ऑप्शंस हैं। सबसे पहला ऑप्शन आपके पास है, आप अपनी गाड़ी से जा सकते हैं। तो अगर आप बाय कार जाते हैं दिल्ली से बीर तक तो लगभग 500 किलोमीटर आपको पड़ता है और आप बीर पहुंच जाएंगे। वहीं दूसरा ऑप्शन आपके पास है बाय बस जाने का। तो भाई आप बाय बस भी बीर जा सकते हैं। दिल्ली से बीर के लिए डेली वॉल्वो एसी बसेस चलती हैं, काफ़ी अच्छी बस होती हैं, तो वो बस आप डेली ले सकते हैं दिल्ली से बीर के लिए। जो बस रात में तकरीबन पाँच बजे से लेकर रात को आठ नौ बजे के बीच तक चलती हैं और सुबह आपको बारह घंटे बाद उसी टाइम पर आपको बीर में उतार देंगी। और ये बस अगर आप लेना चाहते हैं दिल्ली में तो मजनू का टीला से या कश्मीरी गेट से, I S B T Kashmiri gate, दोनों ही जगह आप कहीं से भी ये बसेस ले सकते हैं। आप चाहें तो इन्हें ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं। और अगर वहीं इस बस के किराए की मैं बात करता हूँ तो भाई इस बस के अंदर एवरेज किराया लगता है सात सौ आठ सौ रुपये, कभी कम कभी ज़्यादा लगता है, तो एवरेज आप मान सकते हो सात सौ आठ सौ रुपये में आप आराम से दिल्ली से बीर पहुँच सकते हो। अब इसके अंदर भाई एक काम की चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, वो ये है कि अगर आप दिल्ली से बीर जा रहे हैं और ऑनलाइन आपने बस बुक अपनी की है, ज़्यादातर ऑनलाइन ही होती है, तो अगर आप ऑनलाइन बस बुक करते हैं तो उसके अंदर आप अपना ड्रॉपिंग पॉइंट सेलेक्ट करें बीर तिब्बतन कॉलोनी, क्योंकि बीर तिब्बतन कॉलोनी वो एरिया है जहाँ पर टूरिस्ट्स जाते हैं घूमने के लिए, तो बस आपको डायरेक्ट वहाँ ड्रॉप करेगी। वरना दूसरा ड्रॉपिंग पॉइंट होता है बीर बस स्टैंड का, जो बीर के मेन टूरिस्ट प्ले अट्रैक्शन जो है वहाँ से लगभग तीन किलोमीटर दूर है, दो तीन किलोमीटर, तो भाई वहाँ से फिर आपको टैक्सी लेनी पड़ेगी, तो इसीलिए आप बीर तिब्बतन कॉलोनी सेलेक्ट करें। अब तीसरा ऑप्शन जो है भाई बीर आपके पास पहुंचने का, वो है आप बाय ट्रेन भी बीर जा सकते हैं। तो दिल्ली से आप ट्रेन लीजिए पठानकोट के लिए, वो ट्रेन आपको पठानकोट छोड़ेगी, लेकिन पठानकोट से बीर काफ़ी दूर है। तो पठानकोट से बीर जाने के लिए भाई एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपके पास है कि आप टॉय ट्रेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। पठानकोट से आपको टॉय ट्रेन मिलती है जो आपको बीर उतार देती है छः घंटे में, लेकिन नज़ारे काफ़ी आपको सीनिक अच्छे देखने के लिए मिलेंगे और साथ ही साथ आप टॉय ट्रेन का तो लुत्फ़ उसमें उठा ही पाएंगे। तो छः घंटे ट्रेन जाने में लेती है। पठानकोट से अगर टाइमिंग की बात करूँ तो एक ट्रेन सुबह छः बजे चलती है और दूसरी चलती है दोपहर को दो बजे।
अब पठानकोट के बाद बीर में जहाँ आपको उतरना है तो उस स्टेशन का नाम है आहजू। आहजू स्टेशन पर आपको उतरना चाहिए। तो आहजू स्टेशन बीर से लगभग तीन किलोमीटर दूर है, आप आसानी से टैक्सी से पहुँच सकते हैं। तो भाई अब अगली बात करते हैं कि बीर आपको कब जाना चाहिए। तो बीर जाने के लिए जो सबसे ज़्यादा टूरिस्ट जाते हैं वो जाते हैं मार्च से जून के बीच में। थोड़ा गर्मियों का टाइम होता है, नॉर्मल टेम्परेचर होता है, ज़्यादातर टूरिस्ट उस टाइम जाते हैं। लेकिन साथ ही साथ एक दूसरा टाइम भी है कि आप अक्टूबर से मिड दिसंबर तक भी बीर जा सकते हैं। और इस टाइम को पैराग्लाइडिंग के लिए भी अच्छा माना जाता है क्योंकि ये मानसून के बाद वाला टाइम होता है, तो इसलिए काफ़ी खुला एक आसमान आपको देखने के लिए मिलेगा, हवाएं भी काफ़ी कम मिलेंगी, तो पैराग्लाइडिंग के लिए अच्छा ये टाइम माना जाता है और हल्की ठंडक भी इसके इस मौसम में आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगी। तो भाई नेक्स्ट हम बात करते हैं होटल्स की कि अगर आप बीर घूमने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पर आप कहाँ Hotel ले सकते हैं, कहाँ आपको रुकना चाहिए। तो अगर आप सिंगल जा रहे हैं, आप सोलो ट्रैवलिंग करते हैं, तो उस वहाँ पर आपके पास बीर में बहुत सारे हॉस्टल्स के भी ऑप्शन हैं, जिसके अंदर हॉस्टल्स में आप वूपर्स हॉस्टल है, साथ ही साथ मेट पैकर्स है, ट्रिपी ट्राइब है, जोस्टल प्लस है। तो काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके पास वहाँ हॉस्टल्स के हैं। और अगर हॉस्टल के प्राइस की मैं बात करता हूँ तो हॉस्टल का आ, पर बेड का जो आपको प्राइस पड़ेगा वो लगभग ढाई सौ से चार सौ रुपये में आपको आसानी से मिल जाएगा। वहीं हॉस्टल प्लस के लेकिन अगर मैं बात करता हूँ वो थोड़ा महंगा है, वो छः सौ साढ़े छः सौ रुपये पर पर्सन आपको पड़ जाएगा डोरमेट्री का किराया। वहीं दूसरा अगर मैं इसमें बताता हूँ, आपको हॉस्टल नहीं लेना, आप रूम लेना चाहते हैं पूरा अपना पर्सनल सेपरेट दो लोगों के लिए, तो उस रूम का आपको किराया जो वहाँ पर ऑन एन एवरेज आप मान सकते हैं वो पाँच सौ से सात सौ रुपये मान सकते हैं, आपको ईजिली मिल जाएगा। आप ऑनलाइन पहले ही बुकिंग डॉट कॉम वगैरह या और जो वेबसाइट्स हैं वहाँ से आप इसको बुक कर सकते हैं। अब भाई इसमें जो काम की चीज़ मैं आपको बताता हूँ होटल्स के लिए भी, वो इसमें ये है कि आपको जो अपना Hotel बुक करना चाहिए वो आपको जो लैंडिंग साइट है, पैराग्लाइडिंग लैंडिंग साइट जहाँ पर पैराग्लाइडिंग करके हम लैंड करते हैं, उसके आसपास करना चाहिए, क्योंकि जो पूरा टूरिस्ट प्लेस है, जो लैंडिंग साइट है, जितने कैफ़ेज़ हैं, पूरा मार्केट एरिया है, वो सब वहीं पर है। तो अगर आप वहाँ पर अपना Hotel बुक कर लेते हैं तो उसका भाई आपको एडवांटेज ये रहेगा कि आप Hotel से निकलते ही बिल्कुल मार्केट एरियाज़ में होंगे, आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह घूम सकते हैं। अब भाई अगली बात करते हैं Food की, कि अगर आप बीर घूमने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको कहाँ आप अच्छा खाना ट्राई कर सकते हैं, कितना लगभग आपका उसके अंदर चार्ज लग सकता है उस बारे में। तो बीर के अंदर भाई पहली बात तो कैफ़े कल्चर काफ़ी फेमस है। बीर में बहुत सारे आपको कैफ़ेज़ देखने के लिए मिलेंगे और काफ़ी फेमस, काफ़ी अच्छे कैफ़ेज़ भी वहाँ आपको देखने के लिए मिलेंगे, जहाँ पर आप काफ़ी अच्छा अच्छा अलग अलग वैरायटी का खाना ट्राई कर सकते हैं। तो अगर उसके अंदर मैं अपने ऑप्शंस बताता हूँ आपको, तो आप भूमि कैफ़े ट्राई कर सकते हैं, आप द हिडन गार्डन बीर जा सकते हैं, आप जून सिक्सटीन कैफ़े जा सकते हैं, उसके अलावा आप सिल्वर लाइनिंग्स जा सकते हैं, आवाज़ कैफ़े जा सकते हैं। तो ये कुछ कैफ़ेज़ हैं बीर के अंदर जाने के लिए जो मतलब अच्छे हैं, काफ़ी लोग वहाँ पर आपको रेकमेंड करेंगे और काफ़ी कुछ वहाँ पर आपको अच्छा डिफरेंट ट्राई करने के लिए मिल जाएगा। और वहीं अगर आप कैफ़ेज़ में खाकर बोर हो जाते हैं, मतलब कितना ही आप कैफ़े में खा लेंगे, <laughs> तो आपको अगर बिल्कुल इंडियन खाना खाना है, उसके अंदर वेज या नॉन वेजिटेरियन के अंदर, तो भाई आप जा सकते हैं कुकूज़ शेर पंजाब ढाबा पर, क्योंकि मैं पर्सनली वहाँ पर गया था, मुझे खाना अच्छा लगा और काफ़ी सस्ता भी है।
तो आप वहाँ जा सकते हैं इंडियन Food ट्राई करने के लिए। और उसके अलावा भी एक दो और भी पंजाबी ढाबे आपको लैंडिंग साइट के पास मिल जाएंगे बीर के अंदर ही खाने के लिए। तो अगर इन सब के बारे में खैर आप डिटेल में देखना चाहते हैं कि ये कैफ़ेज़ अंदर से देखने में कैसे हैं, इनके अंदर खाना किस तरह का मिल रहा है, क्या प्राइजेज़ हैं, कुकू शेर पंजाब ढाबा कैसा है, वहाँ पर क्या प्राइजेज़ हैं, खाना कैसा है, तो उसके लिए भाई मैंने कैफ़ेज़ की और मतलब Food रिलेटेड एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी, वो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वो वीडियो देख सकते हैं, उससे आपको पूरा पूरा आइडिया हो जाएगा। अब वहीं बात करते हैं प्राइस की, तो पर पर्सन पर डे अगर हम खाने का प्राइस लेकर चलते हैं तो भाई आप मान सकते हो ऑलमोस्ट आपका three hundred to four hundred rupees में आराम से आपका एक इंसान का खाना वहाँ पर हो जाएगा। बाकी खाने में खैर आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप बहुत अलग अलग वैरायटीज़ ट्राई करते हैं तो प्राइजेस अप डाउन हो सकते हैं। अब वहीं खाने के अंदर भाई एक और रिकमेंडेशन आप लोगों के लिए यहाँ पर मैं करना चाहूँगा, वो है हिमाचली धाम या कांगड़ा धाम। क्योंकि Bir Billing कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में आता है तो इसलिए कांगड़ा धाम, और वरना हिमाचली धाम तो फेमस है ही। तो इसके अंदर एक पूरा आपको थाली मिलती है और उसके अंदर जो हिमाचल की जो ऑथेंटिक जो वहाँ की डिशेज़ हैं, खाना है, वो उसके अंदर आपको सर्व किया जाता है। तो आप मैं कहूँगा कि आप अगर Bir Billing जाते हैं तो एक यूनिक एक्सपीरियंस आपके लिए हो सकता है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें, आपको शायद मतलब काफ़ी टेस्ट में भी अच्छा लगेगा और बहुत सारी वैरायटी में आपको खाना टेस्ट करने के लिए उसमें मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं भाई बीर के ट्रांसपोर्टेशन की, कि अगर आप बीर में घूम रहे हैं तो आप एक जगह से दूसरी जगह तक कैसे जा सकते हैं। तो भाई उसके लिए भी तीन चार ऑप्शन है आपके पास। अगर आप अपनी गाड़ी से आते हो तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मतलब आप कहीं से कहीं तक भी कैसे भी जा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन वहाँ पर आपके पास है बाइक या स्कूटी रेंट करने का। तो अगर आप वहाँ पर स्कूटी रेंट करते हैं तो स्कूटी रेंट का जो आपका चार्ज है वो है पाँच सौ से छः सौ रुपये पर डे का, और उसके बाद उसमें खैर आपको पेट्रोल वगैरह खुद डलवाना है। दूसरा, आप अगर बाइक रेंट करते हैं तो बाइक का आपको चार्ज पड़ता है ऑलमोस्ट अराउंड सात सौ रुपये एक दिन का रेंट, और उसके बाद बाकी पेट्रोल वगैरह उसमें आपको खुद डलवाना है। अब जो अगला ऑप्शन है, हर जगह जाने के लिए आने के लिए बीर में आपको टैक्सीज हर जगह मिल जाएंगी लगभग, तो आप टैक्सी से भी आना जाना कर सकते हैं। और वहीं उसके साथ ही साथ जो चौथा ऑप्शन आपके पास है वो है वहाँ पर बीर में, वो है बस का, कि आप बस से भी कुछ जगहों पर जा सकते हैं, जो भी मैं आगे आपको पूरा Itinerary के अंदर डिटेल में बताता हूँ कि आप इन इन ट्रांसपोर्टेशंस का कहाँ कहाँ कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो भाई अब बात करते हैं Itinerary की, और जैसा मैंने बताया Itinerary के साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप एक जगह से दूसरी जगह तक आपको कैसे जाना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं भाई। सपोज करके चलते हैं कि आप दिल्ली से बीर बाय बस जा रहे हैं, आपने नाइट रात की आपने बस ली, आप सुबह बीर में होंगे, तो आप Hotel में अपना फ्रेश वगैरह होइए और उसके बाद घूमने के लिए निकलने के लिए पहले दिन में आपको जाना चाहिए चौकलिंग मोनेस्ट्री। तो चौकलिंग मोनेस्ट्री काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बड़ी बनी हुई है, काफ़ी खूबसूरत है देखने में। और जो बीर का जो मेन मार्केट एरिया है, बिल्कुल तिब्बतन कॉलोनी है, वहीं पर वॉकिंग डिस्टेंस पर ही है। तो जैसा मैंने बताया था, अगर आप Hotel अपने यहीं पर बुक करते हैं तो आप बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पर है आपके लिए, आप पैदल ही आराम से जा सकते हैं, आपको कोई बाइक टैक्सी रेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
दूसरा जो है उसके बाद आप निंगमा मोनेस्ट्री जा सकते हैं। निंगमा मोनेस्ट्री भी बिल्कुल मेन रोड पर ही बनी हुई है। तीसरा है उसके बाद आप डियर पार्क जा सकते हैं पहले ही दिन, डियर पार्क इंस्टीट्यूट, वो भी बिल्कुल मेन रोड पर ही है। और चौथा ऑप्शन उसके बाद है धीरे धीरे घूमते हुए जब आपको शाम हो जाती है तो शाम को आप लैंडिंग साइट जा सकते हैं। लैंडिंग साइट भी बिल्कुल मेन रोड पर ही है, तो आप लैंडिंग साइट जा सकते हैं। और इन चारों ही जगह पर आप बाय वॉक जा सकते हैं, आपको कुछ भी रेंट करने की ज़रूरत नहीं है या कुछ भी टैक्सी वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है। तो लैंडिंग साइट आप जा सकते हैं और लैंडिंग साइट पर शाम को आराम से आप सनसेट देख सकते हैं। लैंडिंग साइट से बहुत खूबसूरत, बहुत बेहतरीन वहाँ से सनसेट दिखाई देता है, तो आप सनसेट एंजॉय कर सकते हैं। और इस तरह आपका पहला पूरा दिन बीतता है जिसमें आपको कुछ भी रेंट करने की ज़रूरत नहीं है, वॉकिंग डिस्टेंस पर सब कुछ आपको मिल जाएगा। और साथ ही साथ क्योंकि आपका पहला दिन है तो इसलिए आपको ज़्यादा थकावट नहीं होगी, आप ज़्यादा दूर वाली जगहों पर नहीं जाएंगे, आप पास के सारे एरियाज़ एक ही दिन में कवर कर लेंगे। अब अगर दूसरे दिन की बात करते हैं तो दूसरे दिन के लिए भाई मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि अगर आप एक या दो ही लोग घूमने के लिए गए हैं तो आप स्कूटी अपने लिए रेंट करें। और स्कूटी रेंट करने के बाद आप सुबह सुबह सबसे पहले आप जाएं शेराबलिंग मोनेस्ट्री। शेराबलिंग मोनेस्ट्री जो मेन तिब्बतन कॉलोनी है वहाँ से लगभग सात किलोमीटर है। काफ़ी लोग वैसे वहाँ पर पैदल भी जाते हैं, मैं खुद वहाँ पर पैदल गया था, लोगों ने कहा कि व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं, वाकई व्यूज़ अच्छे मिलते हैं। लेकिन हाँ, आप स्कूटी से भी जा सकते हैं। तो आप स्कूटी से जाइए शेराबलिंग मोनेस्ट्री तक, शेराबलिंग मोनेस्ट्री को अच्छे से विजिट कीजिए, घूमिए। और वहाँ पर आपको जो मेन टेम्पल है वहाँ पर आपको थेक चौक जी मिल जाएंगे, जहाँ पर मॉन्क हैं, आप उनसे बातें कर सकते हैं। वो काफ़ी फ्रेंडली नेचर के हैं, सभी लोगों से काफ़ी अच्छे से वो बातें करते हैं। और मोनेस्ट्री के बारे में, वहाँ के कल्चर के बारे में आप काफ़ी कुछ अच्छे से जान सकते हैं। उसके बाद शेराबलिंग मोनेस्ट्री से आप जब वापस आते हैं तो शेराबलिंग मोनेस्ट्री से वापस आने के बाद आप जा सकते हैं गुनेहर या बंगोरू वाटरफॉल। तो गुनेहर और बंगोरू वाटरफॉल बिल्कुल एक के बाद एक ही ऐसे आते हैं और वहाँ तक जाने के लिए भी आप स्कूटी से जा सकते हैं एक पॉइंट तक। और उसके बाद वहाँ पर वही बंगोरू के अंदर ही एक आगे हिडन वाटरफॉल भी है, जिसको देखने के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो वहाँ तक जाने के लिए आपको एक लगभग एक किलोमीटर का ट्रैक करके जाना पड़ता है, पानी के अंदर पत्थरों से होते निकलते हुए। तो आप वो वाटरफॉल विजिट कर सकते हैं। या फिर एक दूसरा वहाँ पर वाटरफॉल है जो बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर्ड नहीं है, काफ़ी अनएक्सप्लोर्ड प्लेस है जहाँ पर मैं गया था। तो वो वाटरफॉल है चॉइल्ट वाटरफॉल, लेकिन गूगल पर आपको वो नहीं मिलेगा, आप ऐसे लिखेंगे तो उसको, तो उस वाटरफॉल पर आप जा सकते हैं। लेकिन मैं वहाँ के बारे में मैं रेकमेंड करूँगा कि आप वहाँ जो लोग उस वाटरफॉल पर पहले गए हैं या फिर वहाँ के अगर कुछ लोकल आपके फ्रेंड्स बनते हैं तो आप उनके साथ वहाँ तक जाएँ, ताकि आप रास्ता ना भटक जाएँ। क्योंकि वहाँ पर एक पॉइंट है, एक ब्रिज, वहाँ तक आप स्कूटी से जा सकते हैं, उसके आगे लगभग एक डेढ़ किलोमीटर आपको ट्रैक करके जाना पड़ेगा। और जहाँ पर वो वाटरफॉल भी है भाई, वहाँ पर मोबाइल में भी नेटवर्क नहीं होते हैं, वहाँ सिग्नल नहीं आते हैं। तो इसीलिए मैं रेकमेंड करूँगा वहाँ आप किसी ऐसे के साथ जाएँ जो पहले उस वाटरफॉल पर जा चुका है। अब भाई जो इसी सेकंड डे के लिए आपके पास तीसरा ऑप्शन है जहाँ आपको जाना चाहिए वो है वहाँ पर जो मेन तिब्बतन कॉलोनी है वहाँ से लगभग पाँच किलोमीटर दूर जोंगसर मोनेस्ट्री। तो भाई जो जोंगसर मोनेस्ट्री है वो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी मोनेस्ट्रीज में से एक है। और सबसे लास्ट में मैंने इसको क्यों रखा है, तो भाई सबसे लास्ट में पूरे दिन के एंड में आपको यहाँ पर इसलिए जाना चाहिए क्योंकि डेली शाम को छः बजे से रात को नौ बजे तक यहाँ पर मॉन्क्स डिबेट करते हैं, मोनेस्टिक डिबेट होती है, बहुत सारे मॉन्क्स बैठे होते हैं, उन वो सब अपना पूरा तिब्बतन स्टाइल में, मोनेस्टिक जो स्टाइल में वहाँ पर वो डिबेट कर रहे होते हैं, तो वो देखने में काफ़ी बेहतरीन है, मतलब काफ़ी एक यूनिक एक अलग एक्सपीरियंस हो सकता है आपके लिए। और साथ ही साथ जो वहाँ पर मॉन्क्स डिबेट करते हैं आप उनसे बातें भी कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इसको लास्ट में रखा है। आप रात में वहाँ जा सकते हैं और उसके बाद पूरा सेकंड डे आपका ख़त्म होता है, खाना खाकर आप अपना Hotel जा सकते हैं। अब अगर तीसरे दिन के बारे में आपको बात करता हूँ तो तीसरे दिन के लिए आपके पास दोनों ही ऑप्शन है, आप या तो स्कूटी रेंट कीजिए या फिर आप बाय बस भी जा सकते हैं, तो उसका भी मैं आपको बता देता हूँ। तो तीसरे दिन के लिए भाई मैं बताऊँगा, सबसे पहले आप या तो इस दिन पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं, जिसको आपको एक दिन पहले बुक कर लेना होगा कि हमें कल सुबह अगर करनी है तो, तो आप सबसे पहले पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं, आप शाम को भी कर सकते हैं, आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। दूसरा जो ऑप्शन है यहाँ पर वो है भाई आपको बीर से बैजनाथ टेम्पल जाना चाहिए। बैजनाथ टेम्पल शिव मंदिर है और ऐसा बताते हैं पांडवों के टाइम का बना हुआ मंदिर है, तो मतलब मंदिर का स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा देखने में मंदिर है। और बिल्कुल बैजनाथ का जो बस स्टैंड है बिल्कुल बाहर ऑन रोड ही बना हुआ है। और वहीं अगर बीर से बात करते हैं तो लगभग पंद्रह से बीस किलोमीटर दूर वो मंदिर है, तो या तो आप आ, बाइक से जा सकते हैं। वहीं दूसरा ऑप्शन है बीर में ही चौगान चौक है, जो Bir Tibetan colony main market जो है वहाँ से लगभग दस किलो सॉरी दस मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पर है। तो वहाँ से आप बैजनाथ के लिए लोकल बस भी ले सकते हैं, जिसमें सिर्फ पैंतीस रुपये किराया लगता है और वो आपको बैजनाथ ड्रॉप कर देगी। तो आप अच्छे से बैजनाथ घूमिए। अब बैजनाथ मैंने इसलिए बताया भाई क्योंकि बीर से जो पालमपुर का रास्ता जाता है उस रास्ते में बीच में बैजनाथ पड़ता है, तो उसी दिन आप बैजनाथ घूमने के बाद आप आगे पालमपुर भी जा सकते हैं। तो बैजनाथ बिल्कुल मंदिर के पास ही बस स्टैंड है, वहाँ से आप बस लीजिए और सीधा पालमपुर चले जाइए। और पालमपुर के अंदर जो टी फैक्ट्रीज़ हैं, जो टी गार्डन्स हैं, चाय के जो बाग हैं, आप भाई उनको एक्सप्लोर कर सकते हो, देख सकते हो। साथ ही साथ वहाँ पर दो टी फैक्ट्रीज़ हैं, एक पालमपुर कोऑपरेटिव फैक्ट्री है और दूसरी वहाँ पर फैक्ट्री है हिमालयन ब्रू नाम से। तो आप वो दोनों ही जो फैक्ट्रीज़ हैं उनको विजिट कर सकते हैं, चाय किस तरह बनती है, कैसे पैक होती है, कई कई डिफरेंट टेस्ट की आप वहाँ पर चाय जो है वो ट्राई भी कर सकते हैं। वो आपको पीने के लिए थोड़ा थोड़ा टेस्ट करने के लिए भी देते हैं, तो आप वहाँ भी जा सकते हैं। लेकिन फैक्ट्री शाम को पाँच बजे तक ओपन रहती हैं और पाँच बजे तक टूरिस्ट्स के लिए अलाउड है, आप आराम से वहाँ पर घूम सकते हैं। अब वहाँ से वापस आने का भी सेम है, आप बाय बस आ सकते हैं या फिर अगर आप स्कूटी से आए तो स्कूटी से तो आप आ ही सकते हैं। लेकिन बस का यह है कि पालमपुर से बैजनाथ तक बस आपको रात को आठ बजे तक भी मिल जाएगी, लेकिन बैजनाथ से बीर की जो आखिरी बस है वो आपको सात बजे ही मिलेगी, उसके बाद आपको बस नहीं मिलेगी। तो आप प्लान में रखें कि आप उससे पहले पहले ही वापस बीर तक आ जाएँ।
अब भाई इसके बाद अगर हम बात करते हैं आपका लास्ट आखिरी जो दिन होने वाला है बीर के लिए, चौथा दिन, तो भाई इस फोर्थ डे का ये है, ये आपके लिए ऑप्शनल, आप चाहें तो रख सकते हैं, ना चाहें तो ना रखें। बीर से थोड़ा सा दूर, लगभग 40 किलोमीटर दूर बीर से राजगुंधा वैली है, जिसके लिए आप बिलिंग होते हुए जाते हैं। तो राजगुंधा वैली तक आप जा सकते हैं। और जैसा बीर के अंदर आपको काफ़ी टूरिस्ट्स देखने के लिए मिलेंगे, काफ़ी थोड़ा बहुत आपको बीर में भीड़ भी देखने के लिए मिलेगी। राजगुंधा वैली में ऐसा कुछ आपको नहीं मिलेगा, बिल्कुल नेचर के करीब आप जाना चाहते हैं, बिल्कुल काफ़ी हरे भरे पहाड़ देखना चाहते हैं, नदी साथ में कुछ झरने बहते हुए देखना चाहते हैं, फैमिली के साथ एक अच्छा कुछ शांत जगह पर टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, दोस्तों के साथ स्पेंड करना चाहते हैं, तो भाई आप राजगुंधा जा सकते हैं। और राजगुंधा जाने के लिए भी आप बाइक रेंट कर सकते हैं, स्कूटी मैं रेकमेंड नहीं करूँगा, रास्ता बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, जाने को जा सकते हैं लेकिन मैं बाइक रेकमेंड करूँगा। और दूसरा ऑप्शन है, अगर आप 3 या 4 लोग हैं तो आप बाइक कार भी जा सकते हैं। आप टैक्सी बुक कीजिए एक दिन का, वो सुबह टैक्सी आपको लेकर जाएगी राजगुंधा तक, और शाम को वापस आपको राजगुंधा से वापस बीर में ड्रॉप कर देंगे, और उसको 2,500 से 3 हज़ार रुपये चार्ज लेते हैं पूरी गाड़ी का आना जाना। तो वो भी आपके ऊपर है, आप वहाँ जा सकते हैं। तो राजगुंधा भी एक बहुत ही खूबसूरत, काफ़ी अच्छी जगह है बीर में घूमने के लिए। तो बात कर लेते हैं भाई पैराग्लाइडिंग के बारे में, क्योंकि पैराग्लाइडिंग के लिए बीर आप सब जानते हैं काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और अगर पूरी दुनिया की सबसे हाईएस्ट लैंडिंग साइट या पैराग्लाइडिंग साइट की हम बात करते हैं तो पूरी दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची जो पैराग्लाइडिंग साइट है, जो पैराग्लाइडिंग जो एरिया है पूरा, वो बीर में ही है। तो इंडिया की अगर सबसे बेस्ट पैराग्लाइडिंग आपको एक्सपीरियंस करनी है तो वो आप बीर में ही कर सकते हैं, तो आप उसके लिए बीर जा सकते हैं। अब उसका अगर बताऊँ मैं तो जब आप पैराग्लाइडिंग अपना बुक करते हैं, नीचे मेन मार्केट में आपको काफ़ी सारे शॉप्स काउंटर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से अपना पैराग्लाइडिंग बुक कर सकते हैं। और उसका जो चार्ज होता है वो लगभग 2,500 से 3 हज़ार रुपये लगभग आपको रहेगा, जिसके अंदर आपके Hotel से ही गाड़ी आपको पिक करेगी। गाड़ी आपको पिक करने के बाद ऊपर बिलिंग तक जाना होता है, जहाँ से आप टेक ऑफ करते हैं वहाँ तक भी उन्हीं की गाड़ी आपको लेकर जाएगी। वहाँ से पूरा आपका पैराग्लाइडिंग का जो भी वो होगा अपना पूरा उसको सेटअप लगाएंगे, और उसके बाद वहाँ से आप पैराग्लाइडिंग करते हुए वापस नीचे बीर की जो लैंडिंग साइट है, पैराग्लाइडिंग करते हुए नीचे तक आएंगे। और साथ ही साथ जो गोप्रो भी आपके हाथ में होगा जिससे आप अपना वीडियो शूट करेंगे पैराग्लाइडिंग करते हुए, ये सारी ही चीज़ें उन पैसों में इंक्लूड होती है। किसी भी चीज़ के लिए आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं देना होता। तो भाई बिल्कुल लास्ट में हम बात कर लेते हैं अगर बजट की, तो वैसे बजट इसमें बहुत ज़्यादा वेराई कर सकता है। अगर आप बाइक से जा रहे हैं, स्कूटी, गाड़ी, तो उस तो अगर आप बाई बस जा रहे हैं तो भाई 800-800 रुपये आपका आना जाना बस का हो गया दिल्ली से बीर और बीर से दिल्ली, तो 1600 रुपये बस का हो गया। वहीं अगर Hotel का बताते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया पर पर्सन का ऑन एन एवरेज 300-400 रुपये लगा सकते हैं। तो अगर हम 350 रुपये भी इसको लगा कर चलते हैं, 350 रुपीज़ भी, तो ऑलमोस्ट 1000 रुपये आपके हो गए Hotel के, 3 दिन के लिए इसमें आपको Hotel लेना है, क्योंकि 2 रात तो आपकी बस में निकल जाएंगी। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं Food की, तो Food का भी ऐसे ही भाई आप जितना ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें ट्राई करोगे उतना ज़्यादा बढ़ेगा, लेकिन एक एवरेज लेकर चलते हैं तो 400 रुपये पर पर्सन एक दिन का हम मान सकते हैं। तो 4 दिन के लिए 1600 रुपये हो गया आपका Food का। वहीं अगर बात करता हूँ भाई मैं ट्रांसपोर्टेशन की, तो उसमें जैसा मैंने बताया पहले दिन तो आपको कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं, सब वॉकिंग डिस्टेंस पर हो जाएगा। दूसरा दिन जो आपका रहेगा जोंगसर मोनेस्ट्री वाला, वाटरफॉल वाला, शिराबलिंग मोनेस्ट्री वाला, उस दिन आप स्कूटी रेंट कर सकते हो, तो पाँच सौ रुपये स्कूटी, दो सौ रुपये आपका पेट्रोल लगभग लगा लो, तो सात सौ रुपये आपका ये हो गया। उसके बाद अगर हम बात करते हैं थर्ड डे का, जिसमें आप बैजनाथ, पालमपुर, टी गार्डन्स के लिए जाते हैं, तो इसका अगर हम बात करते हैं तो भाई अगर आप बाय बस जाते हो तो आपका डेढ़ सौ दो सौ रुपये में काम हो जाएगा। लेकिन अगर आप बाय बस नहीं जा रहे हो, आप बाय स्कूटी जा रहे हो, तो फिर से आप सात सौ रुपये भाई उसके लगा सकते हो, तो सात सौ, सात सौ, चौदह सौ रुपये हो गए, या फिर आ, बस से जाते हो तो लगभग एक हज़ार हो गए। और वहीं तीसरे दिन की अगर हम इसमें बात करते हैं जो आपका राजगुंधा वैली के लिए रहेगा, तो भाई अगर आप शेयर्ड टैक्सी में जाते हो या फिर आ, उसके अलावा आप अपनी बाइक रेंट करके जाते हो, तो बाइक रेंट करके जाते हो तो लगभग हज़ार रुपये आपका पड़ जाएगा, सात सौ रुपये की बाइक और बाकी पेट्रोल। और उसके अलावा अगर आप टैक्सी से जाते हो तो भी आपका छः सात सौ रुपये तो शेयरिंग में आएगा ही, ढाई हज़ार रुपये से अगर चार लोग भी जाते हैं तो। तो ये इतना हो गया। तो भाई ट्रांसपोर्टेशन का अगर हम थोड़ा अप डाउन में देख सकते हैं तो पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार रुपये तक आपका ट्रांसपोर्टेशन में चार्ज लग जाएंगे। वहीं अगर पैराग्लाइडिंग की बात करते हैं तो ढाई हज़ार रुपये में यहाँ पर पैराग्लाइडिंग का रख सकते हैं, क्योंकि ढाई हज़ार रुपये में ईजिली आपको पैराग्लाइडिंग हो जाएगी, ज़्यादा दिक्कत नहीं उसके अंदर आएगी, आप बार्गेन थोड़ा बहुत कर सकते हैं उसमें। तो वहीं भाई अगर इस पूरे को अगर हम टोटल करके देख लेते हैं कि आपका टोटल लगभग कितना खर्चा होता है, तो आठ से नौ हज़ार रुपये टोटल आपका खर्चा होगा, जिसमें आपकी ढाई हज़ार रुपये में पैराग्लाइडिंग भी इंक्लूड होगी, आपका राजगुंधा वैली भी होगी और दिल्ली से बीर आना और जाना भी होगा। तो आठ से नौ हज़ार रुपये में अगर आप पर पर्सन घूमने के लिए जा रहे हैं तो आप बहुत आसानी से बीर से दिल्ली और बीर घूमकर वापस आ सकते हो। तो भाई इस वीडियो के लिए फ़िलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो और इस वीडियो के अंदर जितनी भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके काम की होगी। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ कुछ चीज़ें मिसिंग हैं या आपके अपने पर्सनल कुछ डाउट्स हैं, तो भाई आप वो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। जितना भी मुझे इन्फॉर्मेशन है, नॉलेज है, वो सारे आपके डाउट्स दूर करने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.